आज हम आपके लेकर आएं एक ऐसा वशीकरण उपाए जिससे आपके दुश्मन का हो जाएगा नाश और वो भी सिर्फ एक घंटे में आपका दुश्मन आपको कर रहा है परेशान तो तुरंत करें ये उपाए इस उपाए से आपका दुश्मन आपके जीवन से हमेशा के लि आने का ये शक्तिशाली उपाए सबसे पहले आपको अपने दुश्मन से बचने के लिए उसको वश्मे करना बेहद जरूरी है तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा मंत्र जिससे आप अपने शत्रू को अपने वश्मे कर पाएंगे जीहां इसके लिए आपको एक नमो आदेश गुरू का हनुमंत बल्वन्ता माता अंजनी का पूत हल हलंता आओ चड़ चड़नता आओ गढ़ किला तोडंता आओ लंका जलंता बालंता भस्म कंता आओ ले लागुम लगंगूर ले लिप्ताय सुमिरते पठका ओचंदी चंद्रावली भवानी मिलगावे मंगलात नाचार जीते राम लक्ष्मन हनुमान जी आओ आओ जी तुम आओ साथ पान का बीड़ा चावत मस्तक सिंदूर चड़ाए आओ मंदोदरी सिंघासन डुलाते आओ यहां आओ हनुमान आया जागते नर्सिंग आया आगे भैरो किलकिलाया उपर हनुमंत गाजे दुर्जन को फाड अमुक को मार संगहार हमारे सत्गुरु हम सत्गुरु के बालक मेरी भक्ती गुरु की शक्ती फूरे मंत्र इश्वरो अमुक की जगे पर आपको अपने दुश्मन का नाम बोलना है जब आपका जाप पूरा हो जाए तो शम्शान का कोईला शत्रू आकरिती के जिस अंग पर रखेंगे शत्रू का वो अंग जलने लगेगा इस उपाई को कभी भी दुर्भावना से प्रेरित होकर ना करें अन्य से ही किसी सूनसान जगे पर कीकर या पीपल का पेड़ धून कर रखें उस पेड़ के नीचे गढड़ा खोदे और एक छोटी सी हांडी में ये कागस मुठी भर साबुत काली उड़त की दाल और मुठी भर चावल रख दें अब एक निम्बु लें और उस पर भी अपने श सně चत्रू नाशाय नाशाय तरासय ताड़य हीम हीम फट इस मंतर को पढ़ते हुए नीम्बु पर सिंदूर छुड़कते रहें इसके बाद बारी बारी से तीन लॉंग ले और लॉंग को ग्यारा बार इस मंतर का जाप करें नीम्बू पर जो आकरती आपने बनाई है उस पर इसे गार दें शत्रू के आकरती के जिस अंग पर आप लॉंग गारेंगे उसका वो अंग पीडित होगा इस विधी के बाद सभी वस्तुएं हांडी में डाल कर गड़े में दबा दे और उपर से मिट्टी भर दे और बिना पीछे दे के चुप चाप अपने घर की तरफ लोटाएं तो दोस्तों ये तो थे दो उपाए जिससे आप अपने दुश्मन को निस्तो नाबूत कर सकते हैं और अपने दुश्मन से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं इन उपाएं को आप अपने आप अपने घर पर कर सकते हैं लेकिन आपके पास अगर समय नहीं है या आप इसे करने में असमर्थ हैं तो हमारे बाबा जी को कॉंटाक्ट करें बाबा जी आपको आपके दुश्मन से छुटकारा दिलाएंगे